आप नियत को चाहे कितनी भी अच्छी क्यों न कर लो दुनिया वाले आपको दिखावे से ही पहचानेंगे और दिखावा चाहे कितना भी कर लो भगवान आपको नियत से ही पहचानेंगे राधे राधे दोस्तों सौगते आपका आधनिक मनी मंत्र में जानते हैं क्या कहते हैं आपकी राशिया कैसा रहगा आपका दिन शुरुवत करते हैं आज की पंचांग से आज का पंजांग 30 सितंबर 2022 दिन शुक्रवार आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की पंचमिती थे अनुराधा नामक नक्षत राज होगी आज का राहुकाल सुबह 10 बचकर 48 मिनट से दुपहर 12 बचकर 16 मिनट तक रहेगी आज का बिजीत मुहुरत सुबह 11 बचकर 53 मिनट से दुपहर 12 बचकर 40 मिनट तक रहेगी दिशाशूल दक्षिट दिशा यदि आप किसी कारण वर्ष इस दिशा में आतरा कर रहे हैं तो जो खाकर घर से बाहर जाएं राबिकारी होगा मित्रो यदि आप भी किसी प्रॉबलम में फसे हुए हैं तो आप अपना कोशिन पूर्ट सकते हैं आप अपना जर्म जटेल और अपना कोशिन कमेंट बॉक्स में आवश्य लिखें तो चलिए मित्रो आज का राशी भल जान लेते हैं कन्याराशी आज का दिन आपके लिए विशेश है क्योंकि आज आप किसी दूसरे शेहर में रहने वाले से या विदेश में किसी से संपर्क स्थापित करेंगे या आपके करियर के लिए फायदी मन रहेगा अपने मेल देख लें क्योंकि मेल वोक्स में कोई महतपूर्ण अवसर आपकी प्रतिक्षा कर रहा है विदेश में रहरा कोई मित्र आपको साथ काम करने के लिए आमंत्रित कर सकता है शुब रंग सफियद है स्वास्त और कल्यार आप अपने स्वास्त को लेकर अधिकतर लापरवाही रहते हैं लेकिन आज आप आसमान रूप से अपने स्वास्त और फिटनेस कारक्रेम में रूची लेंगे आपको इशारिरिक गति विदी वाली कलास जोइन कर सकते हैं आप अपने खाने में भी बदलाव लाएंगे आप अधिकतर स्वास्त कर विकल चुनेंगे अपसे आप काम या पार्टी जो भी करें आप अपनी सिहत का पूरा खया लखने के मूड में हैं प्यार और सम्मंद दिन के शुराद अच्छी होगी आपके निजी सम्मंद में आपके पार्टनर की खुशी और हसी की रौनक बिखरी रहेगी अपने निजी जिन्दगी में मुश्किल दोर देखा है इसलिए अब आपको अपने पार्टनर के साथ घूमना फिरना और उनके साथ होने का आनंद लीना चाहिए एक कपल की रूप में खुद पर एक साथ हसने से आपकी सारी चिंताएं एक साथ गायब हो जाएंगी करियर और धन आपको इस दिनों से निर्णय नहीं ले पा रहे थे जिसका असर आपके वहवार में भी जहलक रहा था पर ये समय इस बाते छोड़ कर कुछ कर डिखाने का समय है और साथी साथ अपने इस वहवार को बदलने का भी आप बिना भहवीत हुए निर्णय ले जो कि आपके भविश के लिए अच्छा साबित होगा आप किसी अच्छे जानकार से भी अपने पैसे और अपने पेशे से संबंदिस सुझाव ले सकते हैं जो कि आज फाइदि मन साबित होगा शुबंक पाँच, शुबरंग सिल्वर और सफेध उपाय बहार जाते समय केसर या हल्दी का तिलक मस्तक पर करना आर्थिक इस्तिति को सुधारेगा मित्रों, इस वीडियो में दीके जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजे ज्यादर स्यादर शेयर कीजे और कमेंट में अपनी प्रॉबलम हमें बताएं ताकि हम आपके लिए उसका उपाय बता पाएं आप सभी का धन्यवाद जैश्री राम